हेलो फ्रेंट आज की वीडियो मैं आपको इस तरीके से आई बनाना और इस साइड हुग लगाना शिखाओंगे बहुत ही सिम्पाल और आसाम तरीके से वीडियो के एंड तक देखेगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए तो फ्रेंट वीडियो स्टाड करते हैं देखे म आपको जहां पर आई बनाना है वहां पर आपको इस तरीके से एक बार निकालना है थोड़े दूरी पर घुसा लेना है इस तरीके से आपको तीन बार कर लेना है तीन परत आपको इस तरीके से कर लेना है तो देखिए दूसरा परत है उसके फिर से आपको वही प्रोसेस करके तीन परत आपको कर लेना है ठीक है थोड़ से मूटा रहता है तो ठीक लगता है यह बहुत ही आंसान तरीका है फ्रेंस इस तरीके से आपको कोई नहीं बताएगा देखिए तीन परत मैं कर ली हूँ उसके बाद अंदर से आपको फिर से निकालना है और उल्टा करना है सुई को और इस तरीके से आपको डालना है उल्टा करके ठीक है एक बार दो बार इस तरीके से आपको डालते जाना है बहुत ही सिंपल है जटपर से हो जाएगा बहुत ह आसान तरीका है ये आई बनाने का अगर आपको ये तरीका पसंद आया रहा होगा तो एक कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपको ये तरीका बहुत अच्छा लगा इसी तरीके से मैं नए नए वीडियो आपके लिए बनाते रहती हूं तो चैनल को सस्क्राइब कर लेजेगा धाका को अंदर की और निकालके आपको गाड़ बान देना है और कटिंग कर देना है इसके बाद फ्रेंस आपको गाड़ बान लेना है और देख सकते हैं कितना फिनिसिंग के साथ ये आई हमारा तयार हो गया है अब हम दूसरे साइड यहाँ पर हूख लगाएंगे तो हू एक बड देख लेजेगा तो यह आपको लगाएगा बार-बार अच्छा नहीं लगता है खोलना उसके बाद को क्या करना है शेंटर पेसा हो रखना है उसके बाद सेंटर से थोड़ा शरा कुछ नहीं साव म कुछ इंह na दलना है और दो बार इधर वाले को उसके बार दो बार उसको लोक करने欄 उसके बाद यह बहुत ही आसानी से आपका लॉक हो धेत müsste कि लेगा इसके बाद आपको गार्ड बांद लेना है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा और बैल नोटिफिकेशन को भी ओन कर लिजेगा ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुँचे देखे प्रेस बहुत ही फिनिसिंग के साथ य था बात्ति हुआ है